दोस्तों welcome back. इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड बोर्ड क्लास दोस्तों को सातवीं लेकर आए फुल आपका important question science का एग्जाम सबका होने वाला है तेरह September उसी का बच्चों, ठीक है। तो वीडियो शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करके। क्या क्या पर झारखंड शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद रांची बच्चों का ये हो गया प्रोजेक्ट रेल दोस्तों, regular assessment for improve learning आपका ये हो गया जनरल स्कूल क्लास आपका हो गया सेवन दोस्तों, सब्जेक्ट आपका हो गया साइंस दोस्तों। देखिए दोस्तों प्रश्न के देखिए दोस्तों ये सारा आपका important question दोस्तों आपका ये ठीक प्रश्न पहले क्या बोला है कि सेल कणों के अतिरिक्त मृदा में होते हैं। ऑप्शन आपका ये नंबर है वायु और जल, ऑप्शन आपका बी है जल और पादप, ऑप्शन आपका सी नंबर है खनिज जैव पदार्थ वायु और जल, ऑप्शन आपका डी बच्चों है जल वायु और पादप दोस्तों, ठीक है। सिंपली का सही आंसर बच्चों हो जाएगा ऑप्शन लगाना बच्चों सी हो जाएगा आपका खनिज जैव पदार्थ वायु और जल दोस्तों, ऑप्शन आपका सी का सिंपली सही बच्चों हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों प्रश्न दोस्तों क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि मृदा का बनना कैसी प्रक्रिया है बच्चों। ऑप्शन आपका ए नंबर है धीमी, ऑप्शन आपका बी है तीव्र, ऑप्शन आपका सी है माध्यम, ऑप्शन बच्चों का डी है इनमें कोई नहीं बच्चों, ठीक है। सिंपली सही हो जाएगा ऑप्शन लगाना ए बच्चों का धीमी प्रक्रिया है बच्चों मृदा का बनना। नेक्स्ट आइए तो प्रश्न थ्री क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि मृदा में उपस्थित सड़े गले पदार्थ क्या कहलाते हैं बच्चों, ठीक है। ऑप्शन आपका ये नंबर है मृत्तिका, ऑप्शन आपका बी बच्चों है हुर्मुस, ऑप्शन आपका सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन आपका डी है इनमें कोई नहीं बच्चों, ठीक है। सिंपली सही बच्चों हो जाएगा ऑप्शन लगाना बी बच्चों आपका हुर्मुस सिंपली आपको सही बच्चों हो जाएगा। हुर्मुस बच्चों लोग को होता है मृदा में बच्चों, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट आइए चलिए प्रश्न के फोर से क्या बोला यहाँ पर कि निम्न में से किस मिट्टी में जल का अंतःस्रवण सबसे अधिक होती है बच्चों, ठीक है। ऑप्शन आपका ये नंबर है बलुई मिट्टी, ऑप्शन बच्चों का बी है मृगमय मिट्टी, ऑप्शन आपका सी है दोमट मिट्टी, ऑप्शन आपका डी है काली मिट्टी बच्चों, ठीक है। तो सिंपली सही बच्चों हो जाएगा ऑप्शन लगाना बच्चों हो जाएगा इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन ये बच्चों का बलुई मिट्टी आपको सिंपली सही बच्चों हो जाएगा ऑप्शन ये लगाना आपका बलुई मिट्टी बच्चों, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देखिए फाइव से क्या बोला है कि सबसे कम जल धारण क्षमता किस मिट्टी में होती है बच्चों, ठीक है। ऑप्शन आपका ये है दोमट, ऑप्शन आपका बी है चिकनी, ऑप्शन आपका सी है रेतीली, ऑप्शन बच्चों का डी है काली बच्चों, ठीक है। तो सिंपली सबसे अच्छा बच्चों ऑप्शन आपको सी बच्चों लगाना आपको यहाँ पर रेतीली आपको सिंपली से बच्चों हो जाएगा। प्रश्न तो छठा से क्या बोला यहाँ पर कि अवमृदा किसे कहते हैं बच्चों। ऑप्शन आपका ये नंबर है संस्तर ए को, ऑप्शन आपका बी है संस्तर बी को, ऑप्शन आपका सी है संस्तर सी को, ऑप्शन आपका डी है संस्तर डी को बच्चों, ठीक है। तो सिंपली का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन लगाना बच्चों यहाँ पर ऑप्शन सी आपका संस्तर सी को हम बोलते हैं बच्चों यहाँ पर अवमृदा बच्चों, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न तो सेवन से क्या बोला यहाँ पर कि जल का सबसे कम अंतःस्रवण किस मिट्टी में होता है बच्चों, ठीक है। ऑप्शन आपका ये है दोमट, ऑप्शन आपका बी है चिकनी, ऑप्शन आपका सी है रेतीली, ऑप्शन बच्चों का डी नंबर है काली बच्चों, ठीक है। तो सिंपली सही बच्चों हो जाएगा ऑप्शन जो लगाना हो जाएगा चिकनी बच्चों, ठीक है। किसमें चिकनी बच्चों सिंपली सही बच्चों हो जाएगा ऑप्शन लगाना बी बच्चों का चिकनी, ठीक है। दोस्तों प्रश्न देखिए अब एट में क्या बोला है कि निम्नांकित कौन मिट्टी के अपरदन का कारण नहीं है बच्चों, ठीक है। ऑप्शन आपका ए नंबर है तेज वर्षा, ऑप्शन आपका बी है पशुचारण, ऑप्शन आपका सी है वृक्षारोपण, ऑप्शन आपका डी बच्चों है वनों की कटाई दोस्तों, ठीक है। तो सिंपली का सही आंसर बच्चों हो जाएगा ऑप्शन लगाना इसमें आपका ऑप्शन सी बच्चों आपको यहाँ पर वृक्षारोपण आपका सिंपली से बच्चों हो जाएगा। आपको ये मिट्टी मिट्टी के अपरदन का कारण बच्चों नहीं रहेगा ऑप्शन सी बच्चों, ठीक है। दोस्तों स्ट्राइक चलिए दोस्तों प्रश्न दोस्तों इसमें क्या बोला यहाँ पर कि प्रदूषण का मुख्य कारण है बच्चों, ठीक है। ऑप्शन आपका ये नंबर है वनों की कटाई, ऑप्शन आपका बी है वर्षा की अधिकता, ऑप्शन आपका सी बच्चों है वनों का संरक्षण, ऑप्शन बच्चों को डी नंबर है बढ़ती जनसंख्या बच्चों, ठीक है। तो प्रदूषण मुख्य कारण बच्चों का ऑप्शन ये आपको होगा वनों की कटाई। वन जब हम लोग काट देंगे तो प्रदूषण में बहुत ज़्यादा हम लोग को यहाँ पर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दस क्या बच्चों बोल रहे हैं यहाँ पर कि किस पौधे से रंग प्राप्त होता है बच्चों, ठीक है। ऑप्शन आपका ए नंबर है नीम से, ऑप्शन आपका बी है चंदन से, ऑप्शन आपका सी है मेहंदी से, ऑप्शन आपका डी नंबर है आम से बच्चों, ठीक है। तो सिंपली हम लोग को रंग प्राप्त होता है ऑप्शन नंबर सी बच्चों आपका मेहंदी से प्राप्त होता है हम लोग को रंग बच्चों, ठीक है। प्रश्न सी आपका सिंपली सी बच्चों लगाना ऑप्शन सी, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों प्रश्न देखिए ग्यारह में क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि मिलान करिए बच्चों, आपको इधर लिखा हुआ आप यहाँ पर है खंड आपका क बच्चों, यहाँ पर खंड आपका ख दोस्तों, ठीक है। प्रश्न इसमें क्या बोल रहा है कि जीवों को आवास देने वाली बच्चों, ठीक है। ये आपको मिल जाएगा ऑप्शन लगा बच्चों लगाना आपको दूसरा में मिल जाएगा आपको सभी प्रकार की मृदा बच्चों, ठीक है। मृदा की ऊपरी परत बच्चों बच्चों कहाँ मिल जाएगा, तो सिंपली आपको ये मिल जाएगा तीसरा बच्चों को गहरे रंग की बच्चों, ठीक है। दोस्तों ने इसमें क्या बोला है कि बलुई मृदा, तो बलुई मृदा सिंपली कहाँ मिल जाएगा, जाके मिल जाएगा आपको ये पहला बच्चों यहाँ मिलना बड़े कण दोस्तों, ठीक है। मृदा की मध्य परत दोस्तों, ठीक है, सिंपली कहाँ मिल जाएगा, तो मिल जाएगा जाएगा ये बच्चों लगाना आपको यहाँ पर इसमें से, ठीक है। हुरमस की कम मात्रा बच्चों, ठीक है, मृगमय मृदा बच्चों, ठीक है, आपको ये सब मिल जाएगा यहाँ पर सघन छोटे कण दोस्तों। आपको ये हो गया फाइनली इसका बच्चों आंसर, सभी को मिला लीजिएगा, एग्जाम प्रश्न एक आपका आ सकता है बच्चों, ठीक है। सभी को अच्छे से याद कर लीजिए, एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आइए दोस्तों प्रश्न के बारे में क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि कौन सी मृदा सबसे हल्की होती है और क्यों बच्चों, उत्तर इसमें क्या है, बलुई मृदा के कण अपेक्षाकृत बड़े होते हैं और आसानी से आपस में जुड़ नहीं पाते, इसलिए इनके कणों के बीच काफ़ी रिक्त स्थान रह जाता है। इस रिक्त स्थान में वायु भरे रहते हैं। रिक्त स्थान होने के कारण इसमें जल की निकासी भी तेजी से हो जाती है, अतः यह हल्की स्वासित स्वातित स्वातित और शुष्क होती है। बच्चों को यह हो गया फाइनल इसका आंसर। बच्चों इसको कॉपी से नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए तो प्रश्न तेरह से क्या बोल रहा है कि मृदा पर तापमान का क्या प्रभाव पड़ता है बच्चों से। उत्तर दोस्तों क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, मृदा पर तापमान का प्रभाव सूर्य की गर्मी किरणें वायु की गर्म कर देती है। पृथ्वी पर उपस्थित मृदा वायु से इस ऊष्मा को अवशोषित कर लेती है, जिससे धरती गर्म हो जाती है। लेकिन सायंकाल के बाद मृदा अवशोषित ऊष्मा को तेजी से उत्सर्जित करने लगती है, जिससे धरती का तापमान घटने लगता है। यही कारण है कि दिन की अपेक्षा रात ठंडी होती है। बच्चों आपको ये हो गया काफ़ी इंपॉर्टेंट था तो question. नेक्स्ट देखिए प्रश्न दो सौ चौबीस में क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि समझाइए कि वन बाढ़ की रोकथाम किस प्रकार करते हैं। बच्चों देखिए जो उत्तर क्या है यहाँ पर, पौधे वर्षा जल के बहाव को रोकने में सहायक होते हैं। वृक्षों की जड़ों द्वारा वर्षा जल का अवशोषण कर लिया जाता है, जिससे वर्षा जल भौम जल के रूप में पृथ्वी की सतह पर मौजूद रहता है। इससे पूरी वर्ष जल पूरी वर्ष जल स्तर बना रहता है बच्चों, ठीक है। जिन इलाकों में वृक्ष पर्याप्त मात्रा में होते हैं वहाँ वर्षा जल का अवशोषण कर लिया जाता है, जबकि वृक्षहीन स्थानों पर जरा सी वर्षा से ही जल भराव की उपस्थिति उत्पन्न हो जाती है। अतः बाढ़ को रोकने में वन महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बच्चों आपको ये हो गया फाइनल इसका बच्चों आंसर। नेक्स्ट देखिए दोस्तों प्रश्न पाँच से क्या बोला यहाँ पर कि मृदा प्रदूषण रोकने के उपाय के बारे में आपको बताइए बच्चों, ठीक है। देखिए उत्तर क्या पर है, मृदा प्रदूषण से बचाव के उपाय दोस्तों, ठीक है। पहला क्या है यहाँ पर इन सबका है, पॉलीथीन की थैलियों और प्लास्टिक बैग मृदा को प्रदूषित करते हैं बच्चों, ठीक है। अवशिष्ट पदार्थ पीड़कनाशियों तथा रसायन मृदा को प्रदूषित करते हैं बच्चों, ठीक है। तो आपका सी में क्या है कि पीड़कनाशियों का उपयोग कम से कम किया जाना चाहिए बच्चों। आपका ये हो कि फाइनली आपका important question सारा बच्चों जो एग्जाम में आपका कल दोस्तों को आ सकता है, ठीक है। तेरह सितंबर को थोड़ा वीडियो शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिए बिल्कुल नहीं दोस्तों। थोड़ा वीडियो आप लोग शेयर कीजिएगा, झारखंड का हर एक बच्चे थोड़ा वीडियो को पहुंचाइए आप लोग, ठीक है, ताकि हर एक बच्चे इस question को पढ़ के जाएंगे, ताकि आपका फाइनल परीक्षा में साथ में आपको जो weeklytest एग्जाम से कल आपका होने, ठीक है, उसमें भी आपका ये काम दोस्तों आपका आने वाला तो ठीक है। तो वीडियो आप लोग तो शेयर कीजिएगा। Thank you so much, जय हिंद जय भारत और जोहार दोस्तों, ठीक है। Thank you so much दोस्तों, जय हिंद जय भारत।